नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। आप सब लोगों का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल पे। आप जो लोग नए हैं चैनल पे, चैनल प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि ये वीडियो आपको लगातार मिलते रहे। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद, आप चैनल को बहुत सपोर्ट कर रहे हैं। लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा लोग तक पहुंच पाए। आज हम बात करेंगे किसान आंदोलन पे। जी हाँ, इक्यानवे दिन, इक्यानवे हो गया, इक्यावन दिन हो गया हमारे किसान अन्नदाता आंदोलित है, ठंड से कांप रहे हैं। ये दिसंबर और जनवरी के कड़कड़ाती ठंड में भी वो सिंधु border पे, टिकरी border पे जमे हुए हैं और पूरा देश के किसान आंदोलित है। और वो जैसे सनी देओल की फिल्म डायलॉग था, मिल तो रहा है तो तारीख मिल रहा है, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, इंसाफ नहीं मिल रहा है, तारीख मिल रहा है। आज नौवें दौर की बात थी, लेकिन वो भी विफल रही। और हम आप समझे चीज़ों के, तो ये करीब करीब 26 नवंबर से किसान और सरकार के बीच आलोचना हो रही है। चौ-, 24 नवंबर को ही किसान आंदोलन शुरू हो गया था। 26 नवंबर को पहला दौर था बातचीत का, फिर दूसरा दौर आया 30 दिसंबर को, 3 च-, दिसंबर को चौथा दौर, 5 दिसंबर, 8 दिसंबर को किसानों ने अनौपचारिक तरीके से हमारे गृह मंत्री अमित शाह जी से मिले। और छठी जो बैठक थी वो 30 दिसंबर को हुआ। फिर सातवीं बैठक 4 जनवरी, फिर 8 जनवरी आठवीं बैठक। आज नौवीं दौर था और आज भी आलोचना विफल रही। और अगली 10वीं दौर डिस्कशन के लिए 19 जनवरी 12 बजे समय तय किया गया विज्ञान भवन में। और इस 51 दिन के अनशन में एक चीज़ तो बता दिया है कि हमारे देश की कृषि बहुत बुरी कंडीशन में है और किसानों का हालत बहुत बुरा चल रहा है। Agriculture डिस्ट्रेस है, ये हम, हम सबको पता है।
इकतालीस यूनियन, भारत कृषि यूनियन, इकतालीस यूनियन इस आंदोलन को सपोर्ट कर रहा है और कहीं ना कहीं इस आंदोलन के साथ सब लोग जुड़े हैं, क्योंकि सब लोग जो टीवी पे देख रहे हैं चित्र बहुत विचलित मन होता है। हमारे अन्नदाता जो सर्दी, बारिश, गर्मी सब झेल के हमारे लिए अन्न परोसते हैं, जहां नारा दिया गया है जय जवान जय किसान, वही किसान का हालत आज खस्ता है, बहुत बहुत खस्ता है। और हमें समझना पड़ेगा कि किसान क्यों आंदोलित है। किसान आंदोलन का मुख्य वजह बना तीन कानूनी बिल जो ऑर्डिनेंस के माध्यम में 5 जून को पारित किया गया। उसमें पहला कानून farmers produce trade and commerce promotion facilitation law 2020, दूसरा कानून farmers empowerment and protection agreement of price assurance and farm services law 2020, then तीसरा एसेंशियल कमोडिटीज अमेंडमेंट law 2020। इनको ऑर्डिनेंस की चलते पारित किया गया। फिर राज्यसभा में 4 घंटे डिस्कशन में इसको पारित कर दिया गया है। तो किसान का मानना यह है कि ऐसे क्या जरूरत आन पड़ी थी, इसको इतने जल्दी करना पड़ा। और कोई भी किसान कानून जब आता है तो वो मुख्यतः फूड सिक्योरिटी पे ध्यान देना चाहिए, किसान की इनकम पे ध्यान देना चाहिए और फार्मर्स इनइक्वालिटी जो है वो कैसे कम होगा उस पे ध्यान देना चाहिए और इकोलॉजिकल डैमेज पे भी ध्यान देना चाहिए। और हमारे भारत कृषि प्रधान देश है, लगभग 15% जीडीपी Agriculture से आता है। ये फिगर कभी 1950 में करीब करीब 50% हुआ करते थे, 50% जीडीपी से लगभग घट घट के अभी 15% पर आ गया है। और हमारे लगभग 44% से की ज़्यादा आबादी डायरेक्टली Agriculture में काम करती है और अठ-, अट्ठावन प्रतिशत से ज़्यादा आबादी Agriculture पे निर्भर करती है। और हम देखा जाए तो टोटल फूड ग्रेन प्रोडक्शन में India सबसे हाईएस्ट है, सेकंड आफ्टर चाइना। पल्सेस में हम नंबर वन है, largest in the world. Horticulture और शुगर में हम second largest in the world है। करीब करीब उपज ज़्यादा होता है, लेकिन उपज ज़्यादा होने के बाद भी किसान को अपनी सही कीमत नहीं मिल रहा है। जब हम देखें तो ये सिस्टम जो किसान चाहता है कि ये तीन कानून वापस लिए जाए और हमारे जो न्यूनतम समर्थन मूल्य MSP इसको कानूनी जामा पहना जाए। तो ये जो मंडी में खरीदी के कॉन्सेप्ट Agriculture प्रोड्यूस मंडी कमेटी एपीएमसी जिसको बोला जाता है, वो 1928 में पहली बार लागू हुआ था उस जमाने में। फिर 1950 में भारत सरकार ने इसको लिया और 2003 में एपीएमसी मॉडल law बनाया गया। उसके हिसाब से हमारे देश में अभी तक 7300 मंडी है और 16,000 से ज़्यादा लोकल हाट है। लेकिन किसान का मन को मंडी में खरीदना डिफिकल्ट हो रहा है क्योंकि उनको कीमत नहीं मिल रहा है। बार बार किसान जब चर्चा करते हैं, हमारे कृषि मंत्री नरेंद्र तोमर जी, वाणिज्य मंत्री पीयूष गोयल जी, उनके साथ ये बार बार उनके सामने ये रखा जा रहा है कि आप MSP को कानूनी जमा पहना दीजिए और ये तीनों कानून वापस ले लीजिए, क्योंकि उनको कह, उनका कहना यही है कि कानून हमारे लिए, जब हमें ही नहीं चाहिए आप कानून किसके लिए बना रहे। और एक मुद्दा ये भी है, खेती Agriculture state सब्जेक्ट होता है और कंकरेंट लिस्ट में भी आता है, तो उसमें state गवर्नमेंट का अधिकार ज़्यादा बनता है law के लिए। और हम मंडी सिस्टम देखेंगे तो बहुत जगह से मंडी सिस्टम काम नहीं करता है ठीक से। पेपर पे हमारा, जैसे मैंने बोला, 7300 मंडी है, लेकिन वो असली ग्राउंड में, ज़मीन पे काम नहीं करता है और वहाँ किसान को अपना पैदावार बेच नहीं सकता। किसान का मानना ये है कि ये तीनों कानून आने के बाद फिजिकल प्रेजेंस ऑफ मंडी, मंडी बंद हो जाएगा, फिजिकल जो प्रेजेंस है, और MSP हट जाएगा और कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग आ जाएगा, जिससे पूंजीपति कैपिटलिस्ट उनको फायदा होगा और इस law के हिसाब से किसान अपने सामान कहीं भी बेच सकता है और वो जितने भी लोग हैं उनके साथ कॉन्ट्रैक्ट, जितने आ, हमारे खरीदार हैं उनके साथ वो कॉन्ट्रैक्ट कर सकता है। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ जो सबको खटक रही है वो है कि कॉन्ट्रैक्ट में जब कोई प्रॉब्लम हो, होगा तो वो किसान थ्री टायर सिस्टम में डीएम तक जा सकता है, कलेक्टर तक जा सकता है, लेकिन कोर्ट तक नहीं जा सकता। तो ये किसान ये सोच सोच रहे हैं और जायज भी है। जब कोई इश्यू होगा तो हमारे कोर्ट्स डीएम जो है वो कंपनीज का सुनेगा या किसान का सुनेगा, वो वहाँ पे पेंच फंस रहा है। और बहुत सारी चीज़ों पे हम MSP जो चाहते हैं, MSP उन्नीस सौ सड़सठ में पहली बार भारत में लॉन्च हुआ हुआ था उन्नीस सौ सड़सठ में। फिर वो धीरे धीरे CACP, commission for agriculture cost and prices, CACP MSP decide करता है और स्वामीनाथन कमेटी के जो रिपोर्ट आया था 2006 में, स्वामीनाथन कमेटी का रिपोर्ट 2006 में जो आया था, उन्होंने रिकमेंड किया था MSP C two plus fifty होना चाहिए, लागत और पचास उसके होना। लेकिन अभी जो सरकार MSP तय कर रही है वो ए टू प्लस ट्वेंटी फाइव है और सरकार के कंसेप्ट में MSP तभी मिलेगा जब एक सस्य आपका फेयर एवरेज क्वालिटी एफएक्यू मान आप देंगे। लेकिन जनरली देखा गया है जमीन पे कि एफएक्यू मान पे नहीं होता तो MSP नहीं मिलता। जैसे आप, कुछ आंकड़े आपको मैं दे, देना चाहता हूँ कि धान के MSP है अठारह सौ अड़सठ, लेकिन करीब करीब एक हज़ार से ग्यारह सौ ही फार्मर को मिलते हैं। हमने देखा है पूरा भारत में मैंने घूमा है, Agriculture मार्केटिंग पे काम किया है और देखा भी है कि एक हज़ार से ग्यारह सौ से MSP उनको मिलता है। सिमिलरली मूंग का MSP मूल्य सात हज़ार एक सौ छियानवे है, लेकिन पाँच हज़ार से कम मिलता है। सिमिलरली कपास का पाँच हज़ार पाँच सौ पंद्रह है, लेकिन वो भी तीन हज़ार दो सौ के आसपास मिलता है। गेहूं का न्यूनतम समर्थन मूल्य उन्नीस सौ पचहत्तर है, लेकिन वो भी तेरह सौ, चौदह सौ ही मिलता है, तो नहीं मिलता। और एक शांता कुमार कमेटी रिपोर्ट आई थी जिसने बोला है कि हमारे जो किसान है उनको छः प्रतिशत किसान, छः प्रतिशत किसान ही MSP पे बेच, बेच पाते हैं, लेकिन और कोई नहीं बेच पाता है, क्योंकि उनको जब वो मंडी में लेके जाते हैं एफएक्यू ना होने के कारण उनको नहीं मिलता है। और मंडी का भी बहुत एफसीआई का जो स्टॉक है वो बफर स्टॉक है और बहुत कम चीज़ें वो लेते हैं। अभी छत्तीसगढ़ में एक आंकड़ा आया था कि छत्तीसगढ़ में 19 लाख मीट्रिक टन लेने के बाद एफसीआई गोडाउन को बंद कर दिया गया, बाकी किसान अपने बेच नहीं पाए, जबकि 45 और 60 लाख मीट्रिक टन उनका लेना था, ऐसा कुछ था। तो ये पूरा देश भर में हो रहा है, ऐसा नहीं है जैसे सब लोग बोल रहे हैं कि पंजाब और हरियाणा के किसान आंदोलित है और कहीं नहीं है, ऐसा नहीं है, बिल्कुल पूरा देश की किसान आंदोलित है। पंजाब हरियाणा के लोग इसको लीड कर रहे हैं क्योंकि सबसे ज़्यादा जो छः प्रतिशत किसान MSP पे बेच पाते हैं उनसे सबसे ज़्यादा पंजाब हरियाणा पे है। और पंजाब हरियाणा में जो आड़ती सिस्टम है वो MSP से खरीद के बहुत ज़्यादा मंडी में खरीदार करता है। और आप देखिए MSP हमारे जो है उन्नीस सौ सड़सठ और उसके बाद अब तक करीब करीब आप लिख लीजिए उन्नीस सौ साठ से अब तक 2020 60 साल हो गया। 60 साल में MSP सिर्फ 19 गुना बढ़ा है, 19 गुना। जबकि उस समय आप ले लो कि सरकारी कर्मचारी का वेतन 150 गुना बढ़ा है। आप सोचिए क्या हालत है किसान का, उसको अपनी पैदावार की कीमत भी नहीं मिल रहा, लागत भी नहीं मिल रहा है, ऊपर से बहुत सारे कॉस्ट उसको झेलने पड़ते हैं। डीजल का प्राइस बढ़ गया, फर्टिलाइजर का प्राइस बढ़ गया, उससे उसका लागत बहुत बढ़ ज-, बढ़ जा रहा है। ऑन एन एवरेज उसका लागत बढ़ जा रहा है, लेकिन उसको MSP भी नहीं मिल रहा है। और बहुत सारे लोग ये भी बोलते हैं कि MSP का प्राइस मार्केट प्राइस से ज़्यादा है, वो गलत है। MSP का प्राइस बिल्कुल मार्केट प्राइस से ज़्यादा नहीं है। और इसको आप MSP को सरकार गारंटी करना चाहिए, क्योंकि एटलीस्ट उसको न्यूनतम समर्थन मूल्य मिलेगा जो चीज़ें कर रहे हैं। और एक गलत आंकड़ा कहीं से दिया जा रहा है कि MSP को लीगल गारंटी कर दिया जाए तो भारत सरकार को 17 लाख करोड़ का नुकसान होगा, ये गलत है, क्योंकि MSP को कानूनी जमा पहनाना के मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि सारे अनाज को सरकार ही खरीदे। जब मिनिमम सपोर्ट प्राइस इंश्योर हो जाएगा तो कोई भी लोग आएंगे, कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तो वो बेस प्राइस पे करेंगे, तो एटलीस्ट किसान को वो मिलेगा। इसीलिए MSP करना जरूरी है और ये किसान को हक है, ये किसान की हक की लड़ाई है। तो इसलिए हम लो, सब लोगों को ये समर्थन करना चाहिए किसान आंदोलन को, कि क्योंकि हमारा अन्नदाता ही नहीं रहेंगे तो हम नहीं रहेंगे। जय जवान जय किसान का नारा दिया गया है, तो जवान भी हमारे लिए महत्वपूर्ण है, किसान भी हमारे लिए महत्वपूर्ण है। तो हम लोग उनको सपोर्ट करना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा उनको सपोर्ट करना चाहिए। और देखिए, ये बोला जाता है कि भारत में सब्सिडी ज़्यादा है। एक स्टडी है जिसमें बोला गया है कि प-, भारत में सब्सिडी ओनली दस प्रतिशत है, ओनली टेन परसेंट, और पर किसान, किसान प्रति किसान पंद्रह हजार छिहत्तर छह सौ चौहत्तर रुपया का सब्सिडी मिलता है भारत में। जबकि विकसित देशों में जैसे यूएस हो गया, यूके हो गया, यूरोप हो गया, जापान हो गया, वहां पे hundred billion dollar per year का सब्सिडी मिलता है। तो आपको आ, सरल भाषा में समझाऊं तो अमेरिका में बयालीस लाख पर किसान सब्सिडी मिलता है, बयालीस लाख, और हमारे यहाँ पंद्रह हजार छह सौ चौहत्तर। वो बहुत डिफरेंस है ये तो। और हम जैसे किसान सम्मान निधि की बात किया जाता है तो किसान सम्मान निधि को आप छह हजार सालाना और एक पांच, जब वो किसान सम्मान निधि मिलता है तो एक परिवार को मिलता है। एक परिवार में पांच लोग न्यूनतम होते हैं, तो पांच लोगों को सालाना छह हजार आप कैलकुलेट कर लीजिए, पर महीना पाँच सौ रुपया मिलता है, पर पर्सन एक सौ रुपया, तो पर दिन का तीन रुपया तैतीस पैसा। तीन रुपया तैतीस पैसा से हम बहुत ज़्यादा एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि हमने किसान निधि दे दिया है। लागत भी बढ़ रही है, डीजल के कीमत बढ़ रही है, फर्टिलाइजर की कीमत बढ़ रही है, इनपुट का कीमत बढ़ रही है, सारी चीज़ों पे कीमत बढ़ रही है। तो ये हमें सोचना पड़ेगा। और और कुछ चीज़ें भी जो दिखाता है किसान बहुत बुरी हालत में है। NCRB data, national crime record bureau के डेटा बोलता है कि उन्नीस सौ पंचानवे, नाइनटीन नाइंटी फाइव से 2020 तक लगभग 2 लाख हमारे किसान भाइयों ने, किसानों ने आत्महत्या की है। तो यहाँ समझ सकते हैं कि फार्मर सुसाइड कितना बड़ा चीज़ है। 2 लाख फार्मर ने सुसाइड किया है इस बीच में, जो कि बहुत बड़ी बात होती है और हमारा आह तक भी नहीं निकलता, हमें पता भी नहीं चलता ये सारे चीज़ आंकड़े। और एक आंकड़े OECD इक्रारिया स्टडी का आंकड़ा बोलता है कि हमारे देश में जो किसान MSP से नहीं सामान नहीं बेच पाता है उसके उपज को, उससे उसको 45 लाख करोड़, 45 लाख करोड़ का नुकसान होता है। अब समझिए जीडीपी का 5% loss हो जाता है। वो उसको MSP मिलता तो आप सोचिए हमारे जीडीपी में भी इजाफा होता और जैसे उसको समर्थन मूल्य मिलता तो फार्मर डिस्ट्रेस कम होता, फार्मर डिस्ट्रेस कम होता तो रूरल प्रॉस्पेरिटी ज़्यादा होता। कहीं भी ले लिए, income, education, health, standard of living, सब में उसका क्वालिटी ऑफ लाइफ भी बढ़ता। ये सब नहीं हो रहा है। 45 लाख करोड़ का घाटा किसान को देना पड़ता है क्योंकि उनको MSP नहीं मिलता। और ये सारे आंकड़े सब लोगों को पता नहीं होता है। और देखिए हमारे जो इनकम भी है, किसान का इनकम, जैसे गवर्नमेंट का ना चाहता है कि 2020 तक कि फार्मर्स का इनकम डबल हो जाएगा, लेकिन कैसे हो जाएगा? अभी तो उनका इनकम घट रहा है। और, और आप देखिए बिहार के एक एग्जाम्पल आप ले सकते हैं, उन बिहार में सालाना एक कृषक का आय बयालीस हजार है, सिर्फ बयालीस हजार, तीन हजार पाँच सौ रुपया प्रति माह, तीन हजार पाँच सौ रुपया प्रति माह, जबकि बेसिक मिनिमम सैलरी हम जो भी ले ले, बेसिक मिनिमम वेज गवर्नमेंट ने जो इंश्योर किया है वो तीन सौ रुपया पर डे है, उन्नीस हजार लगता है। हमारे किसानों को क्या मिलता है? तीन हजार पाँच सौ रुपया प्रति माह। और ऑन एन एवरेज हमारे India में फार्मर्स इनकम करीब करीब eight thousand, eighty five thousand ही है। केवल पंजाब, हरियाणा यहाँ दो लाख के आसपास है, बाकी में कम है। तो ऑन एन एवरेज अब देखें तो किसान का इनकम आपको लगभग सात हज़ार या आठ हज़ार पर प्रति माह मिलेगा, जो कि बहुत कम है, जो बढ़ना चाहिए। और इसको बढ़ने के लिए आपको बहुत सारे चीज़ें करना पड़ेगा। और अभी जो कमेटी भी बनाएगी, जिसमें अशोक गुलाटी जी है, वो एक्स चेयरमैन थे सीएसीपी के, भूपिंदर सिंह मान जो भारत किसान विकास के नेता रहे, जब लेकिन उन्होंने ये कहा है कि किसान के सपोर्ट में मैं supreme court के कमेटी से रिजाइन कर दिया है। और अनिल घनवत जी है, वो सहकारी संघ महाराष्ट्र के, उन्होंने उनका भी लगभग वही मानना है कि वो भी रिजाइन कर लेंगे। और प्रमोद जोशी जो है इफ आई पी के जो है, ये चार जो नाम आए हैं इनको लेके भी चर्चा है, क्योंकि इन चारों का लिखित स्टैंड है कि ये रिफॉर्म को सपोर्ट करते हैं। तो इसलिए भी फार्म कृषक आंदोलित है कि उनको क्यों कमेटी में लिया गया, और कमेटी बड़ा हो सकता था और लोग इसमें जोड़ सकते थे किसानों का, तो वो वो भी कहीं ना कहीं मुद्दा है। इकतालीस यूनियन जो इस protest में लीड कर रहे हैं। समाधान आप देखें तो ये होना चाहिए कि फार्म MSP को कानूनी जामा पहनाना चाहिए, क्योंकि अभी supreme court ने ये तीनों कानून पे फिलहाल स्टे लगा दिया है इम्प्लीमेंटेशन पे, लेकिन कहीं ना कहीं ये MSP को मिन कानूनी जमा पहनाना किसान के लिए मांग है अभी और ज़रूरत भी है। और जैसे मैंने बोला था, किसान को ये जब भी कोई कानून आया, फूड सिक्योरिटी को मद्देनज़र रखना चाहिए, फार्मर्स इनकम को मद्देनज़र रखना चाहिए, इनइक्वालिटी और इकोलॉजिकल डैमेज को मद्देनज़र रख के करना चाहिए। तो जब predictability of price, price predictability through MSP guarantee हमको हो जाएगा, तो एटलीस्ट एक सिक्योर्ड इनकम किसान के पास अपने चीज़ों को रहेगा और मंडी सिस्टम ना हटाया जाए, उनके कैसे बेहतर हो सके वो देखा जाए, जैसे और कैसे बेटर कर, कर सकते हैं। इंफ्रास्ट्रक्चर हम अपने हमने बहुत देखा है, इंफ्रास्ट्रक्चर में बहुत काम होना बाकी है हमारे। तो इंफ्रास्ट्रक्चर आपको देखना पड़ेगा। देन कोल्ड स्टोरेज प्लांट बिल्कुल हमारे देश में बहुत कम है, जिससे किसान को अपनी उपज बहुत सस्ता दाम में बेचना चाहता है क्योंकि स्टोरेज नहीं है। स्टोरेज फैसिलिटी कर दिया जाएगा, मार्केटिंग फैसिलिटी कर दिया जाएगा, तो बहुत इन चीज़ों में राहत हो जाएगी। और जो Agriculture वैल्यू।